हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका Struggle Study Academy में। तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे प्रमेय 6.3, राइट। और ये प्रमेय 6.3 क्या कह रहा है दोस्तों, यदि दो त्रिभुजों में, जैसे हमने ले लिया यहाँ पे दो त्रिभुज, ये आप देख रहे हैं ये वाला त्रिभुज और ये वाला त्रिभुज, दो त्रिभुज हमने ले लिया है, ठीक है। संगत कोण बराबर हो, यानी संगत कोण का मतलब इसके साथ वाला कोण है ना, जैसे कि ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो, फिर ये वाला जो कोण है इस कोण के बराबर, और ये वाला जो कोण है इस कोण के बराबर हो, ठीक है। तो उनकी संगत भुजाएँ एक ही अनुपात में होती है, यानी कहने का मतलब है ये वाला भुजा बटा में ये वाला बराबर होगा ये वाला भुजा बटा में ये वाला बराबर होगा ये वाला भुजा बटा में ये वाला, ठीक है। और इसलिए ये त्रिभुज समरूप होते हैं, तब जाकर क्या होता है, दोनों त्रिभुज समरूप होता है। तो उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा, या फिर से देख लीजिए, अगर दो त्रिभुज में संगत कोण आपस में बराबर हो तो इनकी संगत भुजाएँ समानुपाती होती है, है ना, क्या होती है, समानुपाती, तब ये दोनों त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप होते हैं। तो हमने मान के चला यहाँ पे कि त्रिभुज ये है हमारा ए बी एंड ये वाला सी, राइट, ये वाला डी मान लेते हैं, ये वाला ई और ये वाला एफ है, ठीक है दोस्तों। तो क्या क्या दिया हुआ है ये लिख लेते हैं हम लोग। तो चूंकि यहाँ पे दे रखा है आपको, यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि दिया है, ठीक है, एकदम क्लियर हो जाएगा दोस्तों। ये परीक्षा में बहुत बार पूछ चुका है, ठीक है। चूंकि दिया है त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ में, डी ई एफ में संगत कोण बराबर हो, है ना, यहाँ पे बोला है ना दो त्रिभुजों में संगत कोण बराबर हो, यानी कोण ए बराबर कोण डी, कोण बी बराबर कोण ई, कोण सी बराबर कोण एफ, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेंगे कि कोण ए बराबर कोण डी, कोण बी बराबर कोण ई, कोण व कोण सी बराबर कोण एफ, है ना। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है यहाँ पर, तो सिद्ध करना है कि इसके संगत भुजाएं समान अनुपात में होती है, ए बी बटा में डी ई, ये देखिए आप, ए बी बटा में D E is equal to, यहाँ पे देखिए ए सी बटा में डी एफ बराबर बी सी बटा में ई एफ, है ना।
ए सी बटा में डी एफ बराबर बी सी बटा में ई एफ है, तब जाकर दोनों त्रिभुज यानी त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ के, राइट। ये हमें सिद्ध करके दिखाना है, ठीक। अब इसके लिए क्या करते हैं दोस्तों, थोड़ा सा रचना कर लेते हैं। क्या करते हैं हम लोग, रचना। यहाँ पे देखिए रचना हमने क्या किया कि यहाँ पे देखा जाए तो ये ए बी का, ये त्रिभुज ए बी सी का ये वाला भुजा ए बी जो है डी ई के बराबर तो है नहीं, तो हमने क्या किया कि रचना किया कि ए बी के बराबर डी ई, हम डी यहाँ पे पी ले लेता हूँ कोई बिंदु, ठीक है। यहाँ पे मान लेता हूँ यहाँ पे कोई बिंदु पी होगा, ठीक है, ये हमने पी ले लिया और ए सी के बराबर हमने यहाँ पे कोई बिंदु क्यू ले लिया, राइट, ये हमारा क्यू है, ठीक। और इन दोनों बिंदुओं को मिला दिया तो देखा जाए तो त्रिभुज ए बी सी के जैसा ही हमारा त्रिभुज डी पी क्यू हो गया है ना। तो यहाँ पे देखिए अब कैसे कैसे सिद्ध करते हैं, सिद्ध करते जाएंगे और आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो हमने जो रचना किया, क्या किया, ए बी बराबर डी पी, ए सी बराबर डी क्यू खींचा और पी क्यू को मिलाया, ठीक है। तो ये बात को हम लोग लिख लेंगे कि ए बी बराबर डी पी व ए सी बराबर डी क्यू खींचा तथा पी क्यू को मिलाया, पी क्यू को मिलाया, ये हमने मिला दिया, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अब प्रमाण लेते हैं। क्या लेते हैं हम लोग, प्रमाण। प्रमाण में ये दोनों त्रिभुज लेंगे हम लोग। क्या लेंगे, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी पी क्यू, है ना। तो यहाँ पे हम लिखते चलते हैं त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी पी क्यू। क्यू में अब ये दोनों त्रिभुज को हम लोग सर्वांगसम सिद्ध करेंगे, ठीक है। सर्वांगसम इसलिए सिद्ध करेंगे क्योंकि यहाँ पे मैं कोण बी को कोण पी के बराबर करूँगा, ठीक है, और उसके बाद जो होते जाएगा वो आप देखते जाएंगे, राइट। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले सर्वांगसम सिद्ध करते हैं। तो देखा जाए तो कोण ए जो है कोण डी के बराबर है, है ना, ये तो दिया हुआ है। यहाँ पे रचना हमने क्या किया, ए बी बराबर डी पी, डी पी है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे कि ए बी बराबर डी पी है ए सी बराबर डी क्यू भी है, है ना, ए सी बराबर डी क्यू। ये कहाँ से हमने लिखा, रचना से, राइट, रचना से। आप यहाँ पे देख सकते हैं ए बी जो भुजा है आपका डी पी के बराबर है, ए सी जो है डी क्यू के बराबर है, ठीक है। और देखा जाए तो कोण ए जो है कोण डी के बराबर है, है ना। तो यहाँ पे कोण ए बराबर कोण डी, और ये कहाँ है तो ये दिया हुआ है, है ना, क्वेश्चन में दिया है। अब देख लिया जाए तो ये साइड यानी भुजा बराबर है दो को, है ना, एक कोण बराबर है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं क्या, साइड एंगल साइड सर्वांग समता नियम से, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे साइड एंगल साइड सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता से दोनों त्रिभुज यानी त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज, ये सर्वांगसम का सिंबल होता है त्रिभुज डी पी क्यू के, है ना, त्रिभुज डी पी क्यू के। अच्छा, ये दोनों त्रिभुज जब सर्वांगसम हो जाएगा तो संगत कोण आपस में बराबर, है ना। कोण बी किसके बराबर हो जाएगा दोस्तों, कोण पी के, ये वाले कोण के, है ना। तो यहाँ पे हम लोग कहेंगे कि कोण बी बराबर हो जाएगा कोण पी के, और ये कैसे होगा, बाई सीपीसीटी रूल, है ना, corresponding part of congruent triangle, यानी जब दो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं तो संगत भाग आपस में बराबर होता है। लेकिन हम लोग क्या देख रहे हैं, लेकिन कोण बी जो है किसके बराबर है, देखिए यहाँ पर कोण बी कोण ई के बराबर, ये तो दिया हुआ है ना, गिवन है हमारे पास, लेकिन कोण बी बराबर कोण ई, अच्छा यहाँ पे कोण बी पी के भी बराबर है, कोण बी ई के भी बराबर है, तो यानी कोण पी जो है कोण ई के बराबर होगा। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं इसलिए कोण पी बराबर हो जाएगा कोण ई के। अब देखा जाए यहाँ पे कोण बी, कोण पी और कोण ई को, तो ये तो संगत कोण है ना, और जब संगत कोण बराबर होता है, जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद करता है तभी तो ये संगत कोण बराबर होता है। यानी ये दोनों कोण अगर बराबर है तो ये वाला रेखा इसके क्या होगा, समांतर होगा। क्लास नाइन्थ में आप पढ़ चुके हैं, है ना। तो यहाँ पे बोलेंगे जो संगत कोण है, क्या है हमारा संगत कोण है, और ये संगत कोण है तब फिर क्या हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, तब ये फिगर में हम दिखा दें आपको कि ये जो पी क्यू रेखा है ये ई एफ के क्या हो जाएगा, आपको समांतर हो जाएगा, है ना। तब पी क्यू समांतर हो जाएगा किसके, ई एफ के। और आप जान रहे हैं कि जब पी क्यू समांतर हो जाएगा ई एफ के, जब किसी त्रिभुज में कोई रेखा किसी एक भुजा के समांतर हो जाए तो यहाँ पे थेल्स प्रमेय लग जाता है, है ना। तो संगत भुजाएं क्या हो जाएंगी, समानुपाती। कहने का मतलब है डी पी बटा में पी ई बराबर होगा डी क्यू बटा में क्यू एफ के, राइट। तो इस चीज़ को मैं अब अलग से लिख के आपको दिखा रहा हूँ, है ना, यहाँ पे लिख रहा हूँ अब, इसके बाद अब लिख रहा हूँ आगे। तो अब यहाँ पे लिखूँगा मैं, इसलिए थेल्स प्रमेय से, किससे, थेल्स प्रमेय से, जिसे हम लोग बीपीटी भी कहते हैं, थेल्स प्रमेय से क्या हो जाएगा, दोनों त्रिभुजों, ये त्रिभुज की संगत भुजाएं समानुपाती, अर्थात डीपी बटा में पीई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी क्यू बटा में क्यू एफ के, राइट। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा मैं इसको अपोजिट कर देता हूँ। अगर देखा जाए तो इसको अपोजिट करूँगा तो मान में कोई परिवर्तन होगा कि नहीं, ये मान में परिवर्तन नहीं, क्या ये दोनों बराबर हो पाएगा। तो यहाँ पे देखिए दो बटा तीन जो है बराबर है दो बटा तीन के, तो मैं तीन बटा दो अगर लिखूँ इसको, तीन बटा दो, तो ये बराबर होगा तीन बटा दो के, है ना। समझ में आ रहा है दोस्तों। तो उसी प्रकार इसको मैं अपोजिट कर रहा हूँ कुछ काम करने के लिए, है ना। तो मैंने यहाँ पे लिखा या पीई बटा में डीपी बराबर है क्यू एफ बटा में डी क्यू के। अच्छा, दोनों तरफ हम लोग क्या करते हैं, दोनों तरफ एक जोड़ देते हैं। यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों तरफ, दोनों तरफ एक जोड़ने पर, दोनों तरफ जब एक जोड़ते हैं हम लोग तो फिर क्या हो जाता है, पीई बटा में डीपी और यहाँ पे जो हो जाएगा प्लस वन और बराबर ये क्यू एफ बटा में डी क्यू अब प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग अगर इसका एलसीएम ले लें तो ये पीई प्लस डी डीपी और बटा में क्या हो जाएगा डीपी, ये बराबर हो जाएगा आपका Q F plus D Q और बटा में डी क्यू, राइट। यहाँ पे हमने एलसीएम लिया है, ठीक है। अब देखिए पीई प्लस डीपी, यहाँ पे देखिए आप पीई और प्लस डीपी मिलके क्या हो जाएगा, डीई हो जाएगा ना। यहाँ पे देखिए बढ़िया से फिगर को क्या हमारा दिया हुआ है, पीई और प्लस डीपी क्या हो जाएगा, डीई। उसी प्रकार Q F plus D F D Q कितना हो जाएगा, डी एफ हो जाएगा ना। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे डी ई बटा में डी पी बराबर हो जाएगा ये डी एफ बटा में डी क्यू के, राइट। और अब इसे हम लोग अपोजिट कर सकते हैं, यानी कहने का मतलब है डी पी और बटा में क्या हो जाएगा डी ई बराबर हो जाएगा डी क्यू बटा में डी एफ के, राइट। और यहाँ पे देखा जाए थोड़ा सा दोस्तों, यहाँ पर कि हमने क्या लिखा है, यहाँ पे डी पी जो है आपका, ये आप देख रहे हैं ना, डी पी किसके बराबर है, ए बी के बराबर, और डी क्यू किसके बराबर है, ए सी के बराबर है। तो क्या मैं डी पी का जगह पे ए बी लिख सकता हूँ? एकदम ऑब्वियसली लिखा जा सकता है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग ए बी बटा में डी ई बराबर होगा ए सी बटा में डी एफ के, है ना। तो यहाँ पे देखिए आप क्या सिद्ध करना था हमें कि संगत भुजाएं समानुपाती, यानी ए बी बटा में डी ई बराबर ए सी बटा में डी एफ है, है ना। अब बात उठ रहा है कि ये दो को तो भुजा हमने समानुपाती कर दिया, लेकिन ये कैसे होगा? तो हम लोग लिखेंगे इसी प्रकार, जिस प्रकार ये किया ना हमने, इसी प्रकार ए बी बटा में डी ई जो होगा बराबर हो जाएगा किसके, बी सी बटा में ई एफ के। अब ये कैसे होगा सर? अब ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर मैं ये पी क्यू जो भुजा है, ये अगर मैं इस दोनों भुजा पर अगर इस तरह खींचा होता मैंने, तो फिर ये दोनों भुजाएं समानुपाती हो जाता है, है ना। लेकिन हम लोगों को बार-बार ये सब नहीं करना है, राइट। एक बार करके हमने दिखा दिया तो उसी प्रकार वो भी हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे देख लिया जाए तो यहाँ पे बोल सकते हैं, इसको अगर समीकरण नंबर एक कर ले, इसको दो कर ले, है ना। तो लिख सकते हैं हम लोग समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा, यानी ए बी बटा डी ई जो है ए सी बटा डी एफ और बी सी बटा ई एफ दोनों के बराबर है, है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं ए बी बटा डी ई बराबर होगा ए सी बटा डी एफ, ये बराबर होगा बी सी बटा ई एफ के। और जब ये बराबर होंगे तो फिर क्या हो जाएगा, इसलिए यानी कि जब भुजाएं समानुपाती होगी तो दोनों त्रिभुज क्या हो जाएगा, समरूप होगा, यानी त्रिभुज ए बी सी समरूप हो जाएगा त्रिभुज डी ई एफ के। और यही हमें सिद्ध करना था, इति सिद्धम, राइट, या हेंस प्रूफ्ड भी कह सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो Lecture आपको पूरा समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट हो जाता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखिए। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए इस Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा। और playlist में सारा वीडियो पड़ा हुआ है, वहाँ पे आप जाके प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।